विदुषी प्रोफेसर ममता दास एवं सभागार में बैठे हुए बहुत श्रुत जन आप सबको मेरा प्रणाम एवं अभिनंदन। सर्वप्रथम मैं डॉक्टर रथ, प्रोफेसर रथ, रथवा एवं उनके संयुक्त सहयोगियों को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने एक इतने महान आचार्य हेमचंद्राचार्य की जो योगदान है उसकी निरंतरता को उसके उनके महत्व को आज भी अक्षुण्ण बनाए हुए हैं। यह बहुत बड़ी बात है और इसलिए वे वे धन्यवाद के के अधिकारी हैं वो। मैं मूलतः इतिहास का विद्यार्थी हूँ और बचपन से ही मुझे जब मैं छात्र जीवन में था तभी से मुझे मौर्य काल मौर्य काल ने विशेष प्रभावित किया है। एक तो उसका जो विशाल कोलोसल जो एम्पायर है, पूरा अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश और आज का भारत जो है मिला करके इतना बड़ा साम्राज्य पूरे ज्ञात इतिहास में, नॉन हिस्ट्री में हमें ज्ञात, हमें मतलब दूसरा नहीं था इसके अलावा। एक पाटल पाटलिपुत्र से ही शासन होता था और एक एक लिपि ब्राह्मी लिपि है, खरोष्ठी भी मिलती है लेकिन ब्राह्मी पूरी छाई हुई है, एक भाषा प्राकृत है। मतलब इतने बड़े साम्राज्य में वहाँ से शासन और एक ही के द्वारा शासित होना यह एक अजूबा है। मौर्य काल को छोटे छोटे राज्यों में सिकंदर के आक्रमण के पहले आप लोग इतिहास के थोड़ा जानते ही होंगे। इतिहास के के इस काल में छोटे छोटे साम्राज्यों को मिलाकर के जिस विशाल साम्राज्य का निर्माण किया वह जो है वह अपने आप में अद्भुत था। एक इतिहासकार हैं पाश्चात्य विंसेंट ए स्मिथ, उन्होंने लिखा है कि जितना बड़ा साम्राज्य अशोक का है उतना बड़ा सा उसके लिए अंग्रेज आहें भरते रहे और मुगल जो है वह रोते रहे, लेकिन उतना बड़ा साम्राज्य वो बना नहीं पाए, वो उस पर शासन नहीं कर सके। अब मैं अपने विषय पे आता हूँ। जैनाचार्यों का जो योगदान है वह इतना बड़ा है भारतीय संस्कृति के संवर्धन एवं संवर्धन में, ये संरक्षण एवं संवर्धन में कि जिसका कोई कोई तुलना नहीं है। हिंदू परंपरा से जोड़ा जाए तो उसके समकक्ष ठहरता है और बौद्ध परंपरा से तो उसे मैं बहुत आगे मानता हूँ जैन परंपरा को। जैन परंपरा में जो हमारे पर ये आरोप लगता है कि हम इतिहास, हम भारतीय जो है इतिहास में बड़े कमज़ोर हैं और बड़े हम भूल जाते हैं, वो अपने इतिहास को याद नहीं रखते हैं। मैं बताऊं, जैन इतिहास का, जैन आचार्यों ने इस पर इतना महान कार्य किया है। एक मैं एक उदाहरण देकर के मैं अपना अपना बात शुरू करूंगा। <clears throat> यही आपके सौराष्ट्र प्रांत में रुद्रदामन का लेख है, जिसमें वो जिसमें वो सेकेंड सेंचुरी एडी का है, जिसमें वो चंद्रगुप्त और उसके प्रांतपति का, अशोक और उसके प्रांतपति का उल्लेख करता है, जो ये है। उसी प्रकार छठी शताब्दी में एक बृहत्कल्प भाष्य ग्रंथ है, जिसमें वो तीन पीढ़ियों का उल्लेख करता है। मतलब चंद्रगुप्त, बिंदुसार और अशोक और संप्रति तो है ही है मतलब है। और इसकी तुलना जैन धर्म के संदर्भ में वह है जौ। आपने जौ देखा है ना? गेहूँ और जौ, जो जौ होता है जौ से किया है, यौ से। यौ जो है वह बीच बीच में मोटा और दोनों ओर पतला होता है। तो उसका कहना यह है आचार्य का कि जो शुरू, जो प्रारंभ में और अंत में जैन धर्म की स्थिति कमज़ोर थी और बीच में बहुत महान थी। उसका कहने का मतलब तात्पर्य ये है, इसलिए उसने यौ से उसकी तुलना किया है। तो मैं, मेरे कहने का जो लबो लबाब है, जो ईशान सार है, वो यह है कि जैन आचार्यों ने इतना योगदान दिया है कि और अभी तक जैन जैन ग्रंथ को हम अभी अनुशीलन नहीं कर सके हैं और बहुत चीज़ें अनटच्ड हैं, आज भी अनटच्ड हैं और उसमें इतनी मैटर हैं जिसका हद हिसाब नहीं है। मेरा विषय है जैन ग्रंथ एवं परंपरा में चाणक्य। आप लोग चाणक्य का नाम सभी लोग जानते होंगे, चाहे इतिहास पढ़े हो चाहे मत पढ़े हो, चाणक्य का नाम तो अवश्य सुने होंगे। उसी पर मेरा है, उस पर जो है वो जैन हिंदू परंपरा ग्रंथों में और बौद्ध परंपरा ग्रंथों में भी उनका नाम मिलता है, लेकिन उनके बारे में बहुत थोड़ी-थोड़ी जानकारी मिलती है, बहुत संक्षिप्त जानकारी हमें हमारे पास है। लेकिन जैन, जैन आचार्यों ने उनके बारे में इतना लिखा है कि चौ-, तीसरी चौथी शताब्दी ईस्वी से लेकर के और सोलहवीं शताब्दी तक, जो मेरे नॉलेज में है, सोलहवीं शताब्दी तक तक जो है वह आचार्य चाणक्य चंद्रगुप्त की चर्चा हमेशा हमेशा होती है, हमेशा किया है, लगातार किया है। उसी पर, उसी को, को मैंने आधार बना करके अपना यह शोध पत्र आपके सामने मैं प्रस्तुत, मैं शेयर कर रहा हूँ। भारतीय इतिहास संस्कृति के संरक्षण और संवर्धन में जैन साहित्य का अप्रतिम योगदान रहा है। जैन आचार्यों की सामान्य जन के साथ सहभागिता थी। यही कारण है कि उनके, उन्होंने अपने जीवन के प्रत्येक व्यापार क्रियाशीलता पर अपनी लेखनी चलाई। इसी संदर्भ में उन्होंने भारतीय इतिहास के उन अनछुए अनपहलुओं, अनछुए पहलुओं पर भी पर्याप्त प्रकाश डाला जिनकी जानकारी अन्य स्रोतों से दुर्लभ थी। प्रस्तुत शोध पत्र में आचार्य चाणक्य के जीवन वृत्त एवं उपलब्धियों पर प्रकाश डाला जाएगा, जो जैन परंपरा के दोनों संप्रदायों में इतस्ततः वर्णित है।
प्राचीन भारत की तीनों परंपराओं मतलब वैदिक है, चाहे उसे हिंदू कहिए, ब्राह्मण कहिए, जो आप कहना चाहें। एवं जैन एवं बौद्ध के अनुसार आचार्य चाणक्य मौर्य वंश के संस्थापक नरेश चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन या उनके प्रधान अमात्य थे। सिकंदर के आक्रमण के समय के यूनानी साक्ष्यों, सिंहली ग्रंथों एवं भारतीय ग्रंथों ने चंद्रगुप्त मौर्य के राज्यारोहण की तिथि तीन सौ बाईस इक्कीस ईसा पूर्व स्वीकार किया है। यदि पाश्चात्य एवं पौरात्य साक्ष्यों के आधार पर चंद्रगुप्त की ऐतिहासिकता निर्विवाद है तो चाणक्य भी असंदिग्ध रूप से ऐतिहासिक हैं, क्योंकि भारतीय, क्योंकि भारत की तीनों परंपराओं में वे चंद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त मौर्य के अद्भुत पराक्रम एवं साहस तथा विशेष कूटनीति के बल पर चतुर्थ शताब्दी ईसा पूर्व के प्रथमार्ध में बिखरे हुए राज्यों को मिलाकर चाणक्य ने एक ऐसे विशाल साम्राज्य का निर्माण किया जो ज्ञात भारतीय इतिहास में न भूतो न भविष्य था। चाणक्य की महत्ता उनके कालजयी ग्रंथ अर्थशास्त्र के लेखन में निहित है। यह भारतीय साहित्य की एक अमर कृति है तथा विषयों की विविधता तथा विशिष्ट ऐतिहासिक काल की उपज के कारण सर्वाधिक विवादित भी। पंद्रह अधिकरणों 150 अध्यायों तथा 6000 श्लोकों में निबद्ध विशालकाय ग्रंथ अपनी विषय गांधीर्य के कारण अभी तक दुरूह बना हुआ है। यह ग्रंथ कौटिल्य द्वारा रचित है, जैसा कि पंद्रहवें अधिकरणों के, पंद्रहों अधिकरणों के अंत में लेखक ने स्वयं इसका उल्लेख किया है। कौटिल्यस्य कौटिल्यस्य शास्त्रम। लेखक का दूसरा नाम विष्णुगुप्त था और इस तथ्य का दावा कोई और नहीं करता, स्वयं अर्थशास्त्र करता है। ग्रंथ के अंत में कहा गया है कि यह ग्रंथ उस विष्णुगुप्त द्वारा रचित है जो नंदों की निर्दयता को सहन करने वाला है। ये दृष्ट्वा विप्रतिपत्तम बहुधा शास्त्रेषु भाष्यकारणाम स्वमेव विश्वगुप्त चकार सूत्रम च भाष्यम, जो उनका भाष्य भी उनका है। इन दो नामों के अतिरिक्त लेखक का तीसरा नाम चाणक्य था, जो कालांतर की शताब्दियों में अति प्रसिद्ध हो गया। यद्यपि अर्थशास्त्र का लेखक अपने लिए इस नाम का कहीं उल्लेख नहीं करता। संदेह चाणक्य कौटिल्य तथा चंद्र विष्णुगुप्त एक ही व्यक्ति के नाम है। ईसा की प्रारंभिक शताब्दी से लेकर वर्तमान 21वीं सदी तक पाश्चात्य एवं पौरात्य विद्वानों ने इस नाम के समर्थन या विरोध में अगणित पृष्ठ लिख डाले हैं। जैन परंपरा में भी इस महान व्यक्ति का जीवन वृत्ति एवं उपलब्धियाँ सुरक्षित हैं। दिगंबर एवं श्वेतांबर शाखाओं के ग्रंथों में प्रारंभिक शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी के अंत तक चाणक्य कौटिल्य या विश्वगुप्त का नाम निरंतर वर्णित है।
अंग, उपांग एवं मूल सूत्रों में तो चाणक्य का नाम नहीं मिलता, परंतु इन विषयों को समझने के लिए जिन निरुक्तियों, भाष्यों, चूड़ियों एवं टीकाओं का सृजन आरंभ हुआ, प्रायः प्रत्येक महत्वपूर्ण कृत्य में चाणक्य का संदर्भ उल्लिखित है। दिगंबर परंपरा के प्रसिद्ध ग्रंथ बृहद कथा कोश में चाणक्य को पाटलपुत्र का निवासी बताया गया है। वे कपिल नामक ब्राह्मण था, उनकी पत्नी देविला के पुत्र थे। चाणक्य बचपन से ही अत्यंत मेधावी थे और शीघ्र ही वेद वेदांग के पूर्ण ज्ञाता हो गए। है वेद वेदांग संयुक्त सर्वशास्त्रार्थ कोविद, समस्त लोक विख्यात, समस्त जन पूजित। तदंतर यशोमत नामक कन्या से इनका विवाह हुआ। नंद सम्राट का एक मंत्री कवि राजा से अप्रसन्न था और उसकी समूल नाश के प्रयास में लगा था। एक दिन दर्भ सूची को समूल नष्ट करते हुए चाणक्य को देखकर मंत्री ने उसकी मित्रता कर ली। मंत्री ने निर्धन चाणक्य को राज्य प्रदत्त दान का लोभ दिखाया। दान के लोभ में चाणक्य राज्यसभा में अग्रसर बैठ गए, जहाँ उन्हें अपमानित होना पड़ा। फलस्वरूप चाणक्य ने नंदवंश की समूल नाश की प्रतिज्ञा की और चंद्रगुप्त के सहयोग से ऐसा करके दिखा भी दिया। इस महत्कार्य में उन्होंने प्रत्यंतवासियों का भरपूर सहयोग लिया और नंदवंश का नाश कर कुसुमपुर अर्थात पाटलपुत्र में चंद्रगुप्त को राजा बनाया। चंद्रगुप्त का अंत अत्यंत दर्दनाक था। बृहद कथा कोश के अनुसार इसके उपरांत चाणक्य महावैरागी हो गए और जैन धर्म की दीक्षा ग्रहण कर अपने 500 शिष्यों के साथ दक्षिण देश में वनवासी चले गए। वहाँ एक कुटी में कायोसर्ग मुद्रा में से चाणक्य को नंद के एक पूर्व मंत्री सुबंधु ने जलाकर मार डाला। बारहवीं शताब्दी के श्रीचंद्रकृत अपभ्रंश ग्रंथ कहा कोशु तथा नेमिदत्त कृत आराधना कथा कोश में भी चाणक्य का यही वृत्तांत प्राप्त होता है। तेरहवीं शताब्दी के प्रारंभ में रामचंद्र मुमुक्ष द्वारा मुमुक्षकृत पुण्याश्रव कथा कोश में भी किंचित परिवर्तन के साथ उपयुक्त कथा मिलती है। सोलहवीं शताब्दी के अंत में महाकवि रैधु ने अपने अपभ्रंश ग्रंथ भद्रबाहु चाणक्य चंद्रगुप्त कथानक में चाणक्य के वृतांत को हर्षेण के समान ही प्रस्तुत किया है। यद्यपि घटनाओं में यत्र तत्र मतभेद दिखाई देता है। अन्य दिगंबर ग्रंथों में चाणक्य द्वारा चंद्रगुप्त को खेलते हुए जंगल में मिलने का उल्लेख है, जबकि इस ग्रंथ में स्वयं चंद्रगुप्त चाणक्य की शरण में आता है। इसमें प्रत्यंतवासियों के सहयोग से नंद वंश के नाश एवं तदुपरांत चंद्रगुप्त के राजा बनाने का उल्लेख है। रैधु ने हर्षेण के समान चाणक्य के समाधि मठ का कोई उल्लेख नहीं किया है। श्वेतांबर परंपरा के ग्रंथों में भी चाणक्य का जीवन वृत्तांत विस्तार से प्राप्त होता है।
श्वेतांबर प्रमाण ग्रंथों में भक्त परिज्ञा, मरण समाधि, आवश्यक निरुक्ति, आवश्यक सूत्रवृत्ति, आवश्यक चूर्णी, व्यवहार भाष्य, जीतकल्प भाष्य, आचारांग चूर्णी, निषिद्ध विशेष चूर्णी, निशीथ भाष्य, उत्तराध्ययन टीका, परिशिष्ट पर्वन आदि मुख्य हैं, जिनमें चाणक्य का विस्तार से वर्णन मिलता है। इनका जन्म गोल जनपद में बताया गया है, जिसकी पहचान वर्तमान गोली नामक स्थान से की गई है गुंटूर ज़िले में। इनके पिता का नाम चणक तथा माता का नाम चणेश्वरी था। इनके प्रारंभ, इनका परिवार प्रारंभ से ही जैन का उपासक था तथा इनके घर जैन भिक्षु हमेशा आते जाते रहते थे। बाल चाणक्य के मुँह में दांत देखकर मुनियों ने भविष्यवाणी की कि यह बालक सम्राट बनेगा। इनके पिता इन्हें जैन भिक्षु बनाना चाहते थे, अतः पिता ने उनके दांतों को तोड़ दिया। जब मुनियों ने पुनः भविष्यवाणी की कि यह सम, यह स्वयं सम्राट नहीं बन सकता, परंतु दूसरे को सम्राट बनाएगा, इस परंपरा में भी चाणक्य को वेद वेदांगों का ज्ञाता तथा यशोमत नामक कन्या के साथ विवाह का उल्लेख है। चूणी चूँकि आणक चाणक्य अति निर्धन थे, अतः इनकी पत्नी को व्यंग्य बाण सहने पड़ते थे। पत्नी को दुखी देखकर चाणक्य दान की अभिलाषा में धननंद के राजदरबार में गए और वहाँ उन्हें अपमानित होना पड़ा। अपमानित होने से व्यथित होकर स्वाभिमानी ब्राह्मण ने धननंद के पुत्र एवं ऐश्वर्य सहित नाश करने की प्रतिज्ञा की। उस दिन कहा है कि सकोश भृत्यम सहसुरित पुत्रम सबल वाहनम नंद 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 मुन मूल्यश्यामी महावायुर्द्रमम वृक्ष के समान। चाणक्य अपनी प्रतिज्ञा की पूर्ति के लिए पाटलिपुत्र से निकलकर मयूर पोषकों के ग्राम में जाते हैं, जहाँ चंद्रगुप्त से उनकी भेंट होती है। चाणक्य बालक चंद्रगुप्त को हर प्रकार की शिक्षा प्रदान करते हैं। चंद्रगुप्त के युवा होने पर एक छोटा सैन्य संगठन तैयार कर दोनों मगध पर आक्रमण कर देते हैं, जहाँ उनकी पहले बुरी हार होती है। जंगल में एक बुढ़िया एवं उसके लड़के के द्वारा प्रतीकात्मक उपदेश लेकर प्रत्यवासियों की सहायता से मगध पर पुनः आक्रमण करते हैं तथा धननंद का सर्वनाश कर चंद्रगुप्त का राज्याभिषेक करते हैं। चाणक्य ने नंद की एक मंत्री <clears throat> Subandhu को भी बिंदुसार का मंत्री बनवा दिया था, परंतु इस साल सुबंधु ने चाणक्य को उनकी कुटिया में आग लगाकर मार डाला। जैन परंपरा ग्रंथों में वर्णित संदर्भों की समीक्षा आवश्यक है। दोनों परंपराओं के ग्रंथों में कोई मूलभूत अंतर नहीं है, कुछ कुछ भेद अवश्य परिलक्षित होते हैं, पर अधिकांश बातें समान हैं। दोनों ही परंपराओं में चाणक्य की पत्नी का नाम यशोमती है, जिसके कहने पर ही चाणक्य नंदराज के पास धन की लालसा में पहुँचते हैं। यद्यप दोनों परंपराओं में इसके कारण अलग अलग बताए गए हैं।
उनकी विद्वता की प्रशंसा दोनों परंपराओं में है। श्वेतांबर परंपरा में उन्हें चतुर्दश विद्याओं का ज्ञाता कहा गया है। वहीं दिगंबर परंपरा में उन्हें वेद वेदांग का ज्ञाता, सभी शास्त्रों में प्रवीण तथा संसार में प्रसिद्ध और पूजित बताया गया है। दोनों परंपराओं के अनुसार नंद से अपमानित होने के उपरांत ही चाणक्य की चंद्रगुप्त से भेंट होती है। इसके उपरांत इसके उपरांत प्रत्यंतवासियों की मदद से मगध पर विजय प्राप्त करना, प्रधानमंत्री स्वीकार करना तथा जीवन की शांत बेला में आग से मृत्यु को प्राप्त होना आदि घटनाएँ समान रूप से वर्णित हैं। उनका जन्मस्थल के विषय में अवश्य मतभेद है। दिगंबर परंपरा जहाँ उन्हें पाटलिपुत्र निवासी बताती है, श्वेतांबर परंपरा उन्हें गोल विषय से संबद्ध करती है। इस क्षेत्र की पहचान गुंटूर ज़िले से की गई है। वैसे दिगंबर परंपरा में भी अंतिम काल में दक्षिणापथ के वनवासी क्षेत्र में जाने का उल्लेख है। वनवासम परिप्राप्य दक्षिणापथ संभवम। चाणक्य के जन्मस्थल का विषय विवादास्पद है। आचार्य हेमचंद्र ने अपने अभिधान चिंतामणि में चाणक्य के आठ नामों का उल्लेख किया है। उनमें एक नाम उनका द्रमिल भी है, जो उनके दक्षिण भारतीय होने का संकेत है। आचार्य हेमचंद्र सर्व विद्या में निष्णात थे और वे बिना किसी पूर्व परंपरा के अनैतिहासिक बातों का उल्लेख नहीं कर सकते थे। कुछ विद्वानों ने उन्हें दक्षिण भारत के कांची से संबद्ध किया है और द्राविड़ ब्राह्मण बताया है। एक लोक लेख लोक परंपरा के अनुसार वे केरल के निवासी थे। धर्म यात्रा पर वे एक बार वाराणसी गए थे, जहां उनकी पुत्री खो गई थी। वे केरल नहीं लौटे तथा मगध में जगह ले ली और कालांतर में चंद्रगुप्त के मार्गदर्शक बने। महावंश जो एक बौद्ध ग्रंथ है, महावंश की टीका में उन्हें तक्षशिला का निवासी बताया गया है। सिकंदर के आक्रमण के समय जिस कुशलतापूर्वक एवं समग्रता से पश्चिमोत्तर भारत के नरेशों को संगठित किया था, उससे कुछ विद्वान उन्हें तक्षशिला निवासी होने में संदेह नहीं व्यक्त करते हैं। भारतीय जनश्रुति जन अर्थशास्त्र के लेखक के रूप में चाणक्य, कौटिल्य एवं विष्णुगुप्त का नाम लेती है, अर्थात ये तीनों नाम एक ही व्यक्ति के हैं। जैसा कि हमने पहले कहा है, कौटिल्य एवं विष्णुगुप्त का नाम तो स्वयं ग्रंथ में प्राप्त होता है। उनका एक अपर नाम चाणक्य था, जिसका उल्लेख प्राचीन ग्रंथों में हुआ है। बारहवीं शताब्दी के आचार्य हेमचंद्र ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ अभिधान चिंतामणि में बताया है कि उनके पिता का नाम चणक था, अतः वे चाणक्य के नाम से प्रसिद्ध हुए। इसी प्रकार आचार्य गणपत शास्त्री जी ने अपने ग्रंथ की भूमिका में बारहवीं शताब्दी के अर्थशास्त्र के एक मलयालम भाष्यकार का उल्लेख किया है, जिन्होंने कौटिल्य एवं चाणक्य को एक बताया है। इसी प्रकार एन पी उन्न महोदय ने अपनी भूमिका में अमर सिंह के नाम लिंगानुशासन का उल्लेख किया है, जिसमें अर्थशास्त्र की रचयिता का नाम चाणक्य बताया गया है। कौटिल्य के लिए विष्णुगुप्त का नाम भी सदियों से भारत के आचार्यों को ज्ञात था। आचार्य दंडी ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ दस कुमार चरितम में बताया है कि यह नाम उनके पिता द्वारा नामकरण संस्कार के समय दिया गया था। विष्णुगुप्त का अर्थ ही है विष्णु द्वारा संरक्षित। साथ ही दंडी ने विष्णुगुप्त द्वारा छह हज़ार श्लोकों में दंड नीति लिखने का उल्लेख किया है। इसी प्रकार कामंदक ने भी अपने नीति सार में अर्थशास्त्र की रचयिता विष्णुगुप्त को प्रणाम किया है और उनकी भूरि भूरि प्रशंसा की है। इन तीनों नामों के अतिरिक्त चाणक्य के और भी नाम प्राप्त होते हैं, यद्यपि वे इतने प्रसिद्ध नहीं हैं। आचार्य हेमचंद्र ने अपने ग्रंथ अभिधान चिंतामणि में उनके आठ नामों का उल्लेख किया है। वात्स्यायनो मल्लनाग कौटिल्य कौटिल्यश्च चणकात्मज द्रमिल पक्षिल स्वामी विष्णुगुप्तो अंगुलश्च। स्पष्ट है, कौटिल्य चाणक्य था विष्णुगुप्त, ये तीनों नाम एक ही व्यक्ति के हैं। कुटल गोत्र में जन्म लेने के कारण वे कौटिल्य कहलाए, पिता के नाम के कारण वे चाणक्य के नाम से प्रसिद्ध हुए और नामकरण संस्कार में पिता के द्वारा उन्हें विष्णुगुप्त नाम प्रदान किया गया। इस विशाल साम्राज्य के निर्माण में चंद्रगुप्त और चाणक्य में किसी, किसकी भूमिका श्रेष्ठतर थी, यह विवाद का विषय है। वैसे अधिकांश इतिहासकारों ने चाणक्य की भूमिका को प्रभावशाली मानते हुए उन्हें ज़्यादा महत्व दिया है। आधुनिक इतिहासकारों ने, आधुनिक इतिहासकारों में सबसे विश्वसनीय इतिहासकार हेमचंद्र राय चौधरी भी इसी मत के समर्थक हैं। उनका कहना है कि कामदक नीतिसार, पुराण, महावंश, मुद्रा राक्षस आदि से सिद्ध होता है कि चाणक्य ने ही नंदों को राज्यच्युत किया था। जैन ग्रंथों के अनुशीलन से भी उपयुक्त मत की पुष्टि होती है। स्पष्ट है कि चाणक्य ही थे जिन्होंने चंद्रगुप्त की प्रतिभा को पहचाना और उसे संपूर्ण अस्त्र शस्त्र की शिक्षा प्रदान की। नंदराज से अपनाई अपमानित होकर चाणक्य ही हिमवत्कूट गए और वहाँ के नरेश पर्वतक से संधि की कि यदि नंदों पर विजय प्राप्त होती है तो नंदों का आधा राज्य उसे पर्वतक को प्रदान कर दिया जाएगा। इस कूटनीतिक संधि का अत्यंत महत्व था। पर्वतक उनका मित्र राष्ट्र बन गया और नंदों के विरुद्ध महाअभियान में भरपूर मदद की। कालांतर में परिस्थितियों के चलते बीच में ही पर्वतक की मृत्यु हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप नंदों सहित पर्वतक का पूरा साम्राज्य चंद्रगुप्त चाणक्य को प्राप्त हो गया।
अब चूँकि आप संवेदनशील हैं तो यह कुछ प्रश्न आपके मन में आते होंगे, उन प्रश्नों को मैंने शब्दों का रूप दिया है। एक सामान्य पाठक के मन में यह प्रश्न अवश्य उद्वेलित होगा होगा कि अपनी सुस्पष्ट भूमिका के बावजूद नंदों के विनाश के उपरांत चाणक्य ने स्वयं राजपद क्यों नहीं स्वीकार किया? इस प्रश्न का उत्तर आसान नहीं है। उस परिवर्तनकारी घटना से अब तक तेईस शताब्दियाँ बीत चुकी हैं और समय के विशाल अंतराल में तत्संबंधी अनेक साक्ष्य नष्ट हो चुके हैं। तथापि जैन ग्रंथों को आधार बनाकर इस प्रश्न का संतोषजनक उत्तर ढूंढा जा सकता है। कहा जाता है कि चाणक्य के जन्म के समय ही उनके सभी दांत स्पष्ट थे। यह एक अद्भुत घटना थी, जिसके आधार पर ज्योतिषियों ने चाणक्य के महान राजा होने की भविष्यवाणी की थी। अत्यंत सादगी भरा जीवन जीने वाले उनके पिता को चाणक्य का राजा बनना स्वीकार नहीं था, अतः उन्होंने बालक के सभी दांत तोड़ डाले। तब ज्योतिषियों ने पुनः भविष्यवाणी की कि बालक स्वयं राजा तो नहीं बनेगा, परंतु छद्म अवस्था में राज्य पर शासन करेगा। बिंबेत रियो राजा भविष्य। ऐसा प्रतीत होता है कि चाणक्य के मन में राजा बनने का <clears throat> कभी मोह ही नहीं उत्पन्न हुआ। साक्ष्य से स्पष्ट होता है कि नंदों के पराभव के उपरांत उसका संपूर्ण राजकोष चंद्रगुप्त एवं पर्वतक ने आपस में बांट लिया। चाणक्य ने अपने, चाणक्य ने इसमें अपना कोई हिस्सा नहीं लिया। आचार्य चाणक्य ने अंतिम नंद सम्राट की धन लोप धन लोलुपता एवं विलासतापूर्ण जीवन के खिलाफ जो आंदोलन चलाया था, संभवतः वही उनके जीवन का मूल नियामक बन गया। वे जीवन पर्यंत निष्प्रिय रहे और सादगी भरा जीवन जीते रहे। सादा जीवन जीने का जो आदर्श उन्होंने अपने लिए निर्धारित किया, वही उनके ग्रंथ में भी प्रतिबिंबित होता है। इसलिए चाणक्य को भारत का प्रथम अर्थशास्त्री माना गया है। इतने बड़े साम्राज्य का वह प्रधानमंत्री आजीवन अकिंचन ही बना रहा और अप, और अपनी अंतिम सांस भी एक छोटी सी झोपड़ी में ली। इस प्रश्न पर विचार अपेक्षित है कि चाणक्य किस मत के अनुयायी थे। जैन, बौद्ध एवं वैदिक परंपराओं में उन्हें वेद, वेदांग एवं का ज्ञाता बताया गया है, जिससे प्रमाणित होता है कि वे वैदिक परंपरा के अनुयायी थे। दोनों परंपराओं में उनके पिता को ब्राह्मण कहा गया है। दिगंबर परंपरा में उनके पिता को कपिलो नाम माहन तथा श्वेतांबर परंपरा में चणगो माहड़ो कहा गया है। यद्यपि श्वेतांबर परंपरा से यह अवश्य आभासित होता है कि उनके पिता जैन धर्म के प्रति विशेष श्रद्धालु थे और अपने पितृ को जैन भिक्षु बनाना चाहते थे।
तभी वे बालक चाणक्य के उन दांतों को तोड़ देते हैं जिनके आधार पर उन, उसके सम्राट बनने की भविष्यवाणी की गई थी। ऐसा प्रतीत होता है कि चाणक्य अपने जीवन काल की संध्या में जैन मत से अत्यंत प्रभावित हुए और उसी परंपरा में उनकी मृत्यु हुई। दिगंबर परंपरा में उनके कायोत्सर्ग मुद्रा में स्थित सुबंध द्वारा मारे जाने का उल्लेख है। श्वेतांबर परंपरा में भी यही संदर्भ प्राप्त होता है। एक सच्चे जैन साधु के समान चाणक्य ने समाधि मरण स्वीकार किया। चाणक्य की मृत्यु का विवरण ऐतिहासिक सत्य के निकट है, क्योंकि बौद्ध परंपरा में भी उनकी मृत्यु में सुबंध के योगदान को स्वीकार किया गया है। चाणक्य के व्यक्तिगत आस्था के प्रश्न पर जर्मन विद्वान याकोबी ने भी विचार किया है और उन्होंने कहा है कि यह तर्कसंगत प्रतीत होता है कि चाणक्य के अनुसार, याकोबी के अनुसार चाणक्य का जन्म भले ही ब्राह्मण में, ब्राह्मण परिवार में रहा हो, विचार से वे जैन थे। उपरोक्त विवरण से स्पष्ट है कि चाणक्य संबंधी कथानक, चाणक्य संबंधी जैन कथानक ऐतिहासिक है तथा संदेह या भ्रम से परे है। चाणक्य के वेद वेदांग में निष्णात होने तथा नंदराज के नाश का उल्लेख तीनों परंपराओं, ब्राह्मण, वैद्य एवं जैन, बौद्ध एवं जैन में से में सुरक्षित है। सुबंध द्वारा उनकी मृत्यु का संदर्भ बौद्ध ग्रंथों में भी उल्लिखित है। दो भिन्न परंपराओं के ग्रंथों में समान समान संदर्भ का पाया जाना उसकी प्रामाणिकता को पुष्ट करता है। ऐसा प्रतीत होता है कि चंद्रगुप्त एवं चाणक्य का कथानक जैन आचार्यों को अति प्रिय था। संभवतः अपने अपरिग्रही जीवन के कारण चाणक्य ने उन्हें विशेष प्रभावित किया था। यही कारण है कि पांचवीं छठी शताब्दी ईस्वी से लेकर सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी ईस्वी तक जैनाचार्यों ने अत्यंत अति सदाशयतापूर्वक उनकी स्मृति को अक्षुण्ण रखा। समय के प्रवाह में, घटनाओं के वर्णन में कुछ परिवर्तन दिखाई देते हैं, किंतु मूल कथानक अपरिवर्तित रहा। निसंदेह आचार्य चाणक्य अत्यंत प्रतिभावान एवं महान चिंतक थे। अपने निस्वार्थ भाव से अगणित छोटे छोटे राज्यों को मिलाकर एक बृहद समाज में बदल दिया, जिसका ज्ञात भारतीय इतिहास में दूसरा उदाहरण नहीं मिलता। चाणक्य का बाह्य रूप भले आकर्षक न रहा हो, परंतु अपने आंतरिक गुणों की श्रेष्ठता के कारण वे सदियों से भारतीयों के आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। वे भारत के प्रथम ऐतिहासिक राष्ट्रभक्त हैं, जिन्होंने राष्ट्र की सेवा में अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया और तेईस शताब्दियों के बीतने के उपरांत आज भी उसी तरह पूजनीय एवं वंदनीय है। धन्यवाद।